हेलो एब्रिवन कहीं बार क्या होता है कि इंटरकॉर्स करने समय जो कॉंडम है वो रप्चर हो जाता है फड जाता है या फिसल जाता है तो उसके बाद लेड़ियों को डर रहता है कि हम प्रेगनेंट ना हो जाएं तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए लास्त तक जरूर बने रहे हमारे इस वीडियों में जो सुरू करें उससे पहले एक छोटी से रिक्वेस्ट है अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजे क्योंकि ऐसे हेलफुल वीडियों हम तो देखिए कई बार जैसे मैंने बताया कि इंटरकोर्ट करने समय संबंद बनाने समय जो कॉंडम है वो रप्चर हो जाता है फड़ जाता है या फिर स्लिप हो जाता है इसे में प्रेग्नेंसी के रिस्क रहते हैं और जो कपल है वो नहीं चाहता कि उस टाइम पे वो बच इमर्जेंसी पिल जैसे अन्वांटेट 72 हो गया और आई पिल हो गया यह दो ब्रांट जो की काफी ज़्यादा आपको कहीं भी मिल जाएंगी इमर्जेंसी पिल को लेके आप जो अन्वांटेट प्रेग्नेंसी से बस सकते हैं इन पिल्स को लेने का जो समय होता है वो 72 इसका काम 85 परशेंट हो जाता है यानि कि जैसे जैसे आप लेट करेंगे तो इसका वर्क जो है कम हो जाएगा इसलिए आपको सुरुआत के जो 24 घंटे उसमें अगर आप ले लेंगे तो अंचाहिगर्व से आप बचेंगे कोई भी रिस्क आपको नहीं रहेगा और भी अंवांटेट 72 के बाद पीरियट कब आता है विड्रॉल ब्लेडिंग कब होती है इस तरह के जो डाउट है आपके मन में जो कोश्यन होते हैं इससे रिलेटेट और लेड़ी टॉपिक हैं अन्वांटेट 72 करके मेरी एक प्लेलिस्ट है वहाँ पर आप जाएंगे तो लोगों को इससे हेल्प मिले चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिएगा और भी कोई सवाल है तो नीचे कॉमेंट में जरूर लिखेगा इंट्रग्राम फेस्बुक पे भी अपने सवाल हमसे कर शकते हैं लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वह से आप हमें वालो करके वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं तो हम मिलते हैं अपनी नेक्ट वीडियो में थैंक यू थैंक्स फॉर वाचिए